भारत को यूँ ही विश्वगुरु नहीं कहा जाता इसमें भारतिय संत परंपरा का विशेश योगदान है यहां एक ओर इसाई मिश्णरी और मुस्लिम मौलाना धर्म प्रचार के नाम पर मतांतरन शिक्षा के नाम पर शोशन और सेवा के नाम पर संस्कृति का विनाश किया साथ ही प्रलोभन डरा धमका कर अनेक प्रकार से मतांतरन का कुछ चक्र चलाने का कारे किया इन्होंने भारत और उससे पहले यूरोब उत्री अफ्रीका के सम्रध संस्कृतिक विविधता का विनाश किया जिनमें यूनानी, मिश्री, कैल्टिक, गौथिक, वाइकिंग और रोमा सहीच सैंकडों सभेताएं हैं इन सभी लोगों को कुर्तम तरीके से खत्म करने का काम कर रहे थे जो कि उनकी परंपरा है जब मतांतरण और राजे सामराजे स्थापना के उद्देश्य से जड़े जमा चुके मुस्लिम आकरांता भारतिय समाज को संस्कृती च्षिप्त और अस्मिताहीन करने पर आमादा था तब जहां एक और भारतिय वीर माभारती के लिए लड़ रहे थे तो दूसरी और संत कवियों ने भी पूरी शक्ती से सांधी का सामना किया तथा भारतिय आस्था को डिगने नहीं दिया और भारतिय संत जन्मानस को उसकी मूलधार मिक्ता, आध्यात मिक्ता एवं संस्कृतिकता से जोड़ने के साथ ही आडम बरू और सामाजिक उश्रंक लताओं, छुवा छूत, अंध विश्वास, मतांतरण के खिलाव भी लोगों को जागरू करने का भी प्रमुख कारे किया यही कारण है भारतिय आतिहास और राजनीती की पराजय संस्कृति या अस्मिता की पराजय नहीं बन सकी इस सबका श्रय हमारे भक्त कवियों और संत परंपरा को जाता है इसी परंपरा के वाहत थे संत नारायन गुरू जिन्होंने भारत में सामाजिक पुनरजागन के साथ साथ केरल में सामाजिक सुधार के लिए आध्यार्पिक नीव स्थापित करने में महत्वपून भूमिका निभाई साथ ही समाज में जातिकत भेदभाव को तूर करने तथा अपसी संधर्ष के बिना सामाजिक मुक्ति का माल्ग प्रशस्त करने में एहम भूमिका निभाई नारायन गुरू ने अपना सारा जीवन विच्षन करते हुए एक सन्यासी के रूप में निर्वाहा किया अपनी यात्रा के दौरान नारायन गुरू दो गुरूँ चेटमभी स्वामी और थिककड अयावू के संपर्क में आए जिन्होंने उन पर गहरी छाप छोड़ी नारायन गुरू ने अपने उपदेशों के माध्यम से समाज को समानता का पाठ पढ़ाया किन्तु साथ ही साथ उन्होंने यह भी अनुभव किया कि धर्मांतरन करने के लिए असमानताओं का अनुचित लाभ नहीं उठाया जाना चाहिए और इसलिए समाज में संधर्ष नहीं पैदा करना चाहिए इसके लिए उन्होंने वर्ष 1923 में बहस करने और जीतने के लिए नहीं बलकि जानने के लिए और ग्यात करने के लिए के नारे के साथ एक अखिलक शेत्र सम्मेलन का आयोजन किया जो भारत में इस तरह का पहला आयोजन था जो की यह मतांतरन का मुकाबला करने का प्रयास था इसके साथ ही श्री नारायन गुरू ने अपने जीवनकाल में कई सामाजिक कारे किये जिसमें जातिगत भेदभाव का विरोध, शराब बंदी, पशु बली बंदी है इसके साथ ही उन्होंने द्रिशूर, कन्दूर, अंचु थेंगू, थालास सेरी, कोजी कोड और मैंगलोर जैसे अन्य स्थानों में कई मंदरों का निर्मान करवाया वर्ष 1904 में उन्होंने अपना केंद्र वरकला के पास शिवगिरी में स्थाना अंतरित कर दिया जहां उन्होंने समाज के निम्नवर्ग के बच्चों के लिए एक स्कूल खोला और जहां वहें उनकी जाती पर विचार किये बिना उन्हें मुफ्त सिक्षा प्रदान करते थे वर्ष 1922 में नूबेल पुरुसकार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर नी नारायन गुरुजी से मुलाकात करने के बाद कहा था कि मैंने विश्व के विभिन हिस्सों का धौरा किया है किन्तु मैं कभी भी ऐसे व्यक्ती से नहीं मिला हूँ जो आध्यात्मे गुरूप से श्री नारायन गुरु के कल से बढ़ा हो अंतिम समय में प्रेम और मानवता के प्रसार की लंबी यात्रा के बाद वैसारदा मठ लोट गए और यहीं पर उन्होंने 73 साल की उम्र में बीस नंबर वर्ष 19 और थाइस वो अपना नश्वर शरी छोड़ दिया